गुड मॉर्निंग फोर्थ क्लास बेटा due to some technical reasons हम लोगों की HindiGr की क्लासेस नहीं हो पाई थी फोर्थ क्लास की। तो अभी इस वीडियो में मैं आप लोगों को वही चैप्टर पढ़ाने वाली हूँ जो उस दिन मैं आपको पढ़ाती पर आपकी क्लास नहीं हो पाई थी। तो अभी हम क्या करेंगे, ये चैप्टर भी पढ़ लेंगे और इस वीडियो में ही मैं आपको इसका एक्सरसाइज भी समझा दूँगी, तो आप लोग अपना वर्क कंप्लीट कर लेना, ठीक है। तो देखो, हम लोग पढ़ने वाले थे पार्ट छः वचन के बारे में। वचन को हम इंग्लिश में नंबर भी कहते हैं। अब वचन होते क्या हैं? संज्ञा शब्द के जिस रूप से प्राणी वस्तु के एक या अधिक होने का बोध हो उसे हम वचन कहते हैं, ठीक है। चाहे वो कोई सामान हो, चाहे वो कोई इंसान हो, कोई भी जीव जंतु हो, जिससे हमें ये पता चले कि वो एक है या एक से ज़्यादा है, ठीक है, एक है या अनेक है, तो उसी को हम क्या कहते हैं, वचन कहते हैं। जैसे देखो तारा, अब ये तारा एक है, ठीक है, तब तो ये एक वचन है। और जब यहाँ पर देखो कितने सारे तारे हैं, तो जब तारे हैं तब वो क्या है, बहुवचन है। जब एक होता है तो हम उसे एक वचन कहते हैं, जब एक से ज़्यादा होते हैं तो हम उसे बहुवचन कहते हैं। जैसे ही देखो मछली, तो मछली क्या है, एक वचन है। पर अगर एक से ज़्यादा मछली होती है तब हम उसे क्या बोलते हैं, मछलियाँ, तो ये क्या है, बहुवचन है, ठीक है। अब देखो ये एक लड़का है तब ये एक वचन है, लेकिन यहाँ पर देखो जब एक से ज़्यादा लड़का है तो हम उसे क्या कहते हैं, लड़के, तो लड़के क्या है, बहुवचन है। तो ऐसे शब्द जिनसे हमें ये पता चले कि कोई चीज़ एक है या अनेक है, ठीक है, एक है या एक से ज़्यादा है, तो उसे हम क्या कहते हैं, वचन कहते हैं। तो ऊपर के तीनों चित्रों को देखकर उनके एक होने का पता चलता है तथा नीचे के तीनों चित्रों को देखकर उनके अनेक होने का पता चलता है। ये तीनों एक हैं इसलिए ये एक वचन है, और ये तीनों एक से ज़्यादा हैं इसलिए ये अनेक है यानी बहुवचन है। तो हम कह सकते हैं कि संज्ञा शब्द के जिस रूप से प्राणी वस्तु के एक और अधिक होने का बोध हो उसे हम वचन कहते हैं, जिससे हमें ये पता चले कि वो एक है या अनेक है। तो वचन के दो भेद हैं, एक वचन और बहुवचन, ठीक है। एक वचन जब वो एक है और एक से ज़्यादा है तो वो बहुवचन है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर काफ़ी एग्जाम्पल से हमें समझा रखा है। एक वचन यानी शब्द के जिस रूप से व्यक्ति, स्थान या वस्तु के एक होने का बोध हो, जिससे हमें ये पता चले कि कोई भी वस्तु या कोई भी व्यक्ति या कोई भी स्थान एक है तो उसे हम एक वचन कहते हैं। जैसे देखो ये कलम, ये एक कलम है, यहाँ पर पुस्तक भी एक है, आँख भी एक है, बच्चा भी एक है, तितली भी एक है और मेज भी एक है। तो ये सारे क्या हैं, एक वचन है। इनको देखकर हमें ये पता चल गया, या इनके शब्द अगर हम पढ़ेंगे तो भी हमें ये पता चल जाएगा कि ये एक वचन है, ठीक है। अगर मैं कहूँ कलम, तो कलम एक वचन है, पर अगर मैं कहती कलमे तो यानी कि वो एक से ज़्यादा है, ठीक है। अगर मैं ये देखो, अगर मैं कहूँगी पुस्तक तो एक है, अगर मैं कहूँ पुस्तकें तो वो अनेक है। तो जब एक है तो एक वचन, जब अनेक है तब बहुवचन, ठीक है। तो देखो इन सब इन शब्द को पढ़ने से हमें पता चला कि ये एक है तो ये सब एक वचन है। अब यहाँ शब्द देखो, कलमें, पुस्तकें, आँखें, बच्चे, तितलियाँ और मेजें। अब ये शब्द पढ़ने से ही हमें पता चल रहा है कि ये एक से ज़्यादा हैं तो ये बहुवचन है। आपने देखा वचन बदलने से संज्ञा शब्द का रूप बदल जाता है। जैसे कलम बन जाता है कलमें, पुस्तक बन जाती है पुस्तकें, आँख बन जाती है आँखें, बच्चा बन जाता है बच्चे। तो लेकिन कभी-कभी बहुवचन होने पर भी संज्ञा शब्द का रूप नहीं बदलता है। ऐसे शब्दों की पहचान उनके साथ लगी क्रिया या विशेषण से होती है। तो देखो कुछ तो ऐसे शब्द होते हैं जो एक वचन में अलग होते हैं और बहुवचन में अलग होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे शब्द होते हैं जो एक वचन और बहुवचन में सेम रहते हैं। उसका पता हम बाकी चीज़ों से लगा पाते हैं कि वो एक है या अनेक है। जैसे कि देखो ये अनार मीठा है, ठीक है, और यहाँ है ये अनार मीठे हैं। तो अनार शब्द ऐसा का ऐसा है, लेकिन मीठा और मीठे से हमें ये पता चला कि ये ये तो एक वचन है, मीठा तो एक वचन है और मीठे बहुवचन है, है ना। अनार तो बराबर लिखा हुआ है यहाँ पर, यहाँ पे भी अनार लिखा है, यहाँ पे भी अनार लिखा है, यहाँ पर कोई अनारे नहीं लिखा है, लिखा अनार ही है, लेकिन इसके साथ लगे शब्द से हमें ये पता चला कि वो एक वचन है या बहुवचन है। ठीक उसी तरह यहाँ देखो यह फूल है और ये फूल है, तो अब देखो ये ये से हमें ये पता चला कि यहाँ पर ज़्यादा फूल की बात हो रही है और यह से ये पता चला कि यहाँ पर एक फूल की बात हो रही है, ठीक है। तो इसे ही हम वचन कहते हैं। एक वचन मीठा विशेषण है, ठीक है, और एक वचन है क्रिया। फिर बहुवचन में मीठे है और बहुवचन है क्रिया, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्रिया से पता चलता है या विशेषण से पता चलता है। फिर देखो हमें यहाँ पर कुछ शब्द दे रखे हैं एक वचन के और बहुवचन के, जैसे रात तो बहुवचन में हो जाता है रातें, वस्तु वस्तुएं, सड़क सड़कें, मछली मछलियाँ, बूढ़ी बुढ़िया बुढ़ियाँ, भुजा भुजाएं, कांटा कांटे, सेना सेनाएं, नदी नदियाँ, धारी धारियाँ, पौधा पौधे, चादर चादरें, चिड़िया चिड़ियाँ, कुत्ता कुत्ते, तारा तारे, बैल बैलें, क्यारी क्यारियाँ, कौवा कौवे, दीवार दीवारें, तलवार तलवारें, मोटा मोटे, सभा सभाएँ, टोपी टोपियाँ, पत्ती पत्तियाँ, बगीचा बगीचे, फुहारा फुहारे, चूहिया चूहिया, कुटी कुटिया, ठीक है? तो इस तरह हम लोग एक वचन और बहुवचन को शब्दों से पहचान सकते हैं। तो अब बात आती है इसके एक्सरसाइज पार्ट की। फ़र्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है किस, किसी प्राणी या वस्तु के एक या अनेक होने का कौन बोध कराता है? हमें किससे पता चलता है कि कोई भी प्राणी या वस्तु एक है या अनेक है? संज्ञा से, वचन से, लिंग से या कारक से? तो हमें वचन से पता चलता है कि कोई चीज़ एक है या अनेक है। अगर एक होती है तो वो एक वचन होता है और अगर ज़्यादा होती है तो वो बहुवचन होता है। नेक्स्ट है वचन के भेद होते हैं। तो कितने वचन के भेद कितने पढ़े हमने? दो पढ़े, एक वचन और बहुवचन। तो हमने इसमें दो पे टिक किया। गुड़िया शब्द का बहुवचन है, इनमें से गुड़िया का सही बहुवचन क्या है? तो वो है गुड़िया। ठीक है, एक होगा तब तो गुड़िया और ज़्यादा होंगे तो गुड़िया। नेक्स्ट है तितलियाँ का एक वचन है। अब यहाँ पर तितलियाँ बता रखा है हमें और हमें इसका एक वचन बताना है। तो तितलियाँ तो यानी कि ज़्यादा है और एक होगी तो तितली। तो हमने इस पे सॉरी तिथियाँ है तो तिथि, ठीक है। फिर है वचन किसे कहते हैं, उदाहरण सहित समझाइए। तो हमने इसका आंसर यहाँ लिखा कि शब्द के जिस रूप से उसके एक या अनेक होने का बोध हो उसे वचन कहते हैं। उदाहरण जैसे लड़का है तो एक वचन, लड़के हैं तो बहुवचन, किताब है तो एक वचन, किताबें हैं तो बहुवचन। फिर कहा गया वचन के भेद उदाहरण सहित बताइए। तो वचन के भेद बताने हैं तो हमने बताया कि वचन के दो भेद होते हैं, एक वचन और बहुवचन। फिर हमने एक वचन का एग्जाम्पल दे दिया जैसे रात, टोपी, पौधा, नदी, और इसके बहुवचन लिख दिए रातें, टोपियां, पौधे और नदियाँ। फिर है एक वचन और बहुवचन में अंतर बताइए कि एक वचन क्या होता है बहुवचन क्या होता है, इनमें क्या अंतर है। तो हमने लिखा कि जिस संज्ञा से उसके एक होने का बोध हो तो उसे एक वचन कहा जाता है और जिस संज्ञा से उसके अनेक होने का बोध हो उसे हम बहुवचन कहते हैं। तो ये हुआ आपके क्वेश्चन आंसर। अब देखो निम्नलिखित के बहुवचन बनाइए। अब हमें यहाँ पर कुछ शब्द दिए हुए हैं जो कि एक वचन है और हमें उनका बहुवचन बनाना है। तो गाय अगर एक है तब तो गाय बोलेंगे और ज़्यादा है तो बहुवचन है तो क्या बोलेंगे, गायें। बकरी बकरियां, नेता नेता का नेता ही रहता है, ठीक है। आँख आँखें, तोता तोते, नदी नदियाँ, ठीक है। तो ये हो गया। तो इस तरह बेटा हमारा पार्ट छः कंप्लीट हो गया है HindiGr में, जिसमें हमने वचन के बारे में पढ़ा और वचन के हमने दो भेद भी पढ़े, एक वचन और बहुवचन। तो ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। जो वर्क आपको पीडीएफ में सेंड किया जा रहा है उसमें से आप अपना वर्क कंप्लीट कर लेना। एक बार चैप्टर की रीडिंग खुद से भी करना। इन केस इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो मुझसे हिंदी की लाइव क्लास के टाइम पर आप पूछ सकते हैं। मिलेंगे फिर हम लोग अपने नेक्स्ट क्लास में। टिल then आप लोग अपना होमवर्क कंप्लीट कर लो, चैप्टर की रीडिंग कर लो, फिर हम लोग अपने नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। Bye, take care.